हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल September Shilpi में। यहाँ पे TGT PGT UGC NET home science की क्लासेस चलती हैं। फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है कपास, मतलब कॉटन। आज इसके कुछ मेन पॉइंट हम लोग पढ़ लेते हैं जो पेपर की दृष्टि से महत्वपूर्ण है और आपके पेपर में इससे बाहर अगर कपास से क्वेश्चन आएगा तो इससे बाहर बिल्कुल नहीं पूछा जाएगा, इस बात की मैं गारंटी दे रही हूँ। ठीक है, कपास तो भारत में कपास का उत्पादन चतुर्थी सह शताब्दी से ही होता आ रहा है। यूनानी भारत में कपास के पेड़ को देखकर आश्चर्यचकित रह गए थे। जो यूनानी थे वो भारत में कपास के पेड़ को देखकर आश्चर्यचकित रह गए थे। बौद्ध काल में बनारस व ढाका अपने सुंदर वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध थे। बौद्ध काल में बनारस व ढाका अपने सुंदर वस्त्रों के लिए प्रसिद्ध थे। ढाका के वस्त्र शबनम, आव ए रवा व मलमल खास अपने सौंदर्य की दृष्टि से अपूर्व व निराले थे। फिर एक पाउंड कपास में 250 मील से भी लंबा धागा होता है। तो एक पाउंड कपास में 250 मील से भी लंबा धागा होता है। तेरहवीं शताब्दी में कपास का उत्पादन यूरोपीय देशों में व इंग्लैंड में भी शुरू हो गया था। तो तेरहवीं शताब्दी में कपास का उत्पादन यूरोपीय देशों व इंग्लैंड में भी शुरू हो गया था। अमेरिका में कपास का उत्पादन सत्रहवीं शताब्दी में शुरू हुआ था। अमेरिका में कपास का उत्पादन कब हुआ था? सत्रहवीं शताब्दी में। अमेरिका का कपास के उत्पादन में सबसे प्रथम स्थान है। अमेरिका का कपास के उत्पादन में सबसे प्रथम स्थान है। इससे ऐसे ही क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, ठीक है। वस्त्रों के अतिरिक्त कपास के उत्पादन कई उत्पादन के कई अन्य उपयोग हैं। पहला रासायनिक, plastic, settle proof, glass, gun cotton, photographic film, varnish आदि में भी होता है। इसका छिकला फर्टिलाइजर, कागज, प्लास्टिक, पशुओं के भोजन, गोला बारूद, पटाखे के, के प्रयोग में भी किया जाता है। इसके बीजों का तेल भी बनता है। ठीक है, साथ ही साबुन उद्योग में भी ये प्रयोग होता है। तो इनमें से कोई भी पूछ लिया जाए कि कपास का उत्पादन और कहाँ उपयोग किया जाता है, तो अगर इनमें से कुछ भी दिया हो तो आप टिक लगा दीजिएगा। ये क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं, जहाँ से बनते हैं वही चीज़ मैं बता रही हूँ। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है और पेपर में चाहे बहुत बार पेपर में पूछा गया है, इसलिए मैंने हाईलाइट किया है कि बिनौले की खली पशुओं के आहार के रूप में इस्तेमाल की जाती है। ठीक है, बिनौले की खली पशुओं के आहार के रूप में इस्तेमाल की जाती है, ध्यान में बैठा लीजिए। फिर है कपास के रेशे का मुख्य भाग जो होता है वो सेल्यूलोज से निर्मित होता है। जो कपास का रेशा होता है उसका मुख्य भाग किससे निर्मित होता है? सेल्यूलोज से। ठीक है, फिर आपको बताते हैं कि चालीस से लेकर चालीस से लेकर नब्बे प्रतिशत सेल्यूलोज के अतिरिक्त पाँच से लेकर आठ प्रतिशत तक का जल का अंश रहता है। जो कपास का रेशा का मुख्य भाग सेल्यूलोज से निर्मित होता है। ठीक है, और चालीस से लेकर नब्बे प्रतिशत सेलुलोज के अतिरिक्त पाँच से लेकर आठ प्रतिशत तक का जल का अंश रहता है, ठीक है। फिर आपका आता है कच्ची अवस्था में कपास के रेशों को यदि, कच्ची अवस्था में कपास के रेशों को यदि अणुवीक्षण यंत्र के दे, से देखें तो यह पतले ट्यूब के समान प्रतीत होता है। ट्यूब के मध्य में एक नलिका होती है जिसमें सेप जिसमें शेप नामक एक तरह रस भरा होता है। जिसमें क्या भरा होता है? शेप नामक एक तरह रस भरा होता है। जब रेशा पक जाता है तो शेप भी सूख जाता है और इसमें ऐंठन अथवा घुमाव पड़ते हैं और ये घुमाव प्रति इंच 200 से लेकर 400 तक होते हैं। तो जब कच्ची अवस्था में जब कपास के रेशे को यदि अणुवीक्ष अणुवीक्षण यंत्र से देखते हैं तो पतले ट्यूब के समान प्रतीत होते हैं और ट्यूब के मध्य में एक नलिका रहती है जिसमें शेप नामक एक तरह रस भरा रहता है। जब रेशा पक जाता है तो शेप भी सूख जाता है और इसमें ऐंठन अथवा घुमाव पड़ते हैं। ये घुमाव प्रति इंच 200 से लेकर 400 तक का होते हैं। फिर इसकी लंबाई आधा इंच से लेकर ढाई इंच तक होती है। वह व्यास 16 से लेकर 20 माइक्रोन होता है। इसकी लंबाई कितनी होती है? आधा इंच से लेकर ढाई इंच व व्यास 16 से लेकर 20 माइक्रोन होता है। भीगे अवस्था में इसकी शक्ति 30 प्रतिशत और बढ़ जाती है और कपास मजबूत रेशा है, ठीक है। कपास में रेशे में प्रतिष्ठा का गुण एकदम नहीं होता है। कपास के रेशे में तनाव, सामर्थ्य, प्रतिस्कंदता का अभाव होता है। ताप संवहन की क्षमता कपास में अच्छी रहती है। सूती वस्त्र में सिलवट व सिकन व सलवट जल्दी पड़ती है। कपास की आर्द्रता प्रतिधारण सात से लेकर आठ प्रतिशत है। कपास की आर्द्रता प्रतिधारण सात से लेकर आठ प्रतिशत है। सोडियम हाइपोक्लोराइड की, की हाइपो सोडियम हाइपोक्लोराइड की घरेलू ब्लीच इनके लिए सर्वोत्तम रहती है। कपास उच्च घनत्व का रेशा है। इसका विशिष्ट गुरुत्व 1.54 है। फिर है कपास का रेशा सांद्र अकार्बनिक अम्ल जैसे हाइड्रोक्लोरिक, सल्फ्यूरिक, नाइट्रिक से पूरी तरह नष्ट हो जाता है। क्षारीय पदार्थ से कपास का रेशा अप्रभावित रहता है। ताप सहन करने की क्षमता सबसे अधिक होती है कपास में, परंतु 300 डिग्री फ़ारेनहाइट तक ताप के पहुँचने के बाद सूती वस्त्र क्या होते हैं, झुलसने लगते हैं और 445 डिग्री फ़ारेनहाइट तक पहुँचने पर जलने लगते हैं। ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट है कपास के, यहीं से क्वेश्चन बनते हैं। फिर प्राचीन वस्त्रों की सुरक्षा के लिए इन्हें एसिड प्रूफ कागज के पैक में रखना चाहिए। सूती वस्त्रों को आर्द्र अवस्था में बहुत दिनों तक बंद रखने, बंद स्थान पर रखने पर, सूती वस्त्रों को आर्द्र अवस्था में बहुत दिनों तक बंद स्थान पर रखने से उन पर फफूंदी लग जाती है और मार वाले वस्त्रों में फफूंदी और भी जल्दी लगती है, ठीक है। सूती वस्त्रों पर कीड़े नहीं लगते हैं। कपास विद्युत विद्युत का संवहन करता है, कपास विद्युत का संवहन करता है, ठीक है।
अब हम लोग जान लेते हैं जो कॉटन वस्त्रों की निर्माण प्रक्रिया क्या होती है, इसको सीक्वेंस से लगाने को बोलते हैं। तो पहले जा, जान लेते हैं कपास की खेती। तो कपास का पौधा मुख्यतः गर्म स्थानों पर उत्पन्न होता है। लगातार 200 दिन गर्म मौसम इसके लिए आवश्यक है। जब पौधा तीन इंच के होते हैं तब इनकी सोहनी होती है। पहले इसके फूल क्रीम रंग के होते हैं, बाद में बैंगनी रंग के हो जाते हैं। फूल झड़ जाने पर कोए निकल आते हैं। जब फूल झड़ जाते हैं तब क्या निकल आते हैं? कोए, जिसके भीतर बीज व कपास के रेशे बंद हो जाते हैं। जब कोए निकल आते हैं उसके अंदर क्या बीज और कपास के रेशे बंद रहते हैं। इस समय पौधे की लंबाई छः फीट होती है। कुछ दिन बाद कोए फट जाते हैं और कपास के श्वेत रेशे दिखाई देने लगते हैं। फसल काटने का यही अनुकूल समय होता है जब इन्हें बीनना शुरू कर देना चाहिए। बीनने का काम हाथों से करना पड़ता है, पर बीन वर्तमान में बीनने का यंत्र भी आ गया है, ठीक है। कोए एकत्र करना, फिर सही समय पर कोए को बीन लेना अनिवार्य है, अन्यथा धूप व धूल धूल कणों से कपास के रेशे पीले व गंदल हो जाते हैं। फिर बिनौले निकाल कर गांठ बांधना, ठीक है। तो कोए बीन लेने के बाद कपास के रेशे उनमें से निकाल लिए जाते हैं और इस समय तक रेशे लकड़ी, पत्ते, धूल आदि के कारण अशुद्धियों से भरे रहते हैं। इन अशुद्धियों को रेशों से पृथक कर दिया जाता है और यह काम गिनिंग मशीन के द्वारा होता है। किसके द्वारा? याद रखिएगा, गिनिंग मशीन के द्वारा संपन्न होता है। मशीन में बड़े बड़े दांतेदार दांतेदार आरियाँ लगी होती हैं। इनकी तेजी से घूमने पर रुई इसमें फंसती जाती है और दूसरी तरफ जाकर वस्त्र एकत्र होता जाता है तथा अशुद्धियाँ इनसे पृथक होकर नीचे गिरकर जमा होती रहती हैं। इसी यंत्र में रेशों पर वायु का तेज झोंका लगाया जाता है, जिससे रेशे शुद्ध व स्वच्छ होकर निखर जाते हैं। फिर गिनिंग के बाद साफ हुई रुई 500 पाउंड की गांठों के रूप में टाट में लपेट कर लोहे की पट्टियों से कस कर बाँध दी जाती है। फिर क्या होता है, गांठों के रूप में टाट में लपेट कर लोहे की पट्टियों से कस कर बाँध दी जाती है। इसके बाद ये गांठें मिल में भेज दी जाती हैं। फिर आपको इसके बाद नेक्स्ट प्रक्रिया होती है, इसमें गांठों को खोलना तो आपस में मिलाना। तो रुई की गांठें मिल में पहुँचने पर खोल दी जाती हैं और रुई को ढील करके फैला दिया जाता है और सभी गांठों की रुई को आपस में फेंट दिया जाता है, मिला दिया जाता है, ठीक है। इस जिस इससे सब में समानता आ जाती है। फिर आपका आता है कार्डनिंग करना। तो अशुद्धियों को निकालना, रेशों को सुलझाना, उन्हें समांतर करना आदि आवश्यक कार्य कार्डनिंग की प्रक्रिया में किए जाते हैं। झाड़ू के बराबर मोटाई की रेशों की यह डोरी कार्ड स्लाइबर कहलाती है। कार्ड स्लाइबर क्या कहलाती है? तो झाड़ू के बराबर मोटाई की रेशों की यह डोरी कार्ड स्लाइबर कहलाती है। फिर कई कार्ड, फिर डबलिंग होता है। फिर कई कार्ड स्लाइबर को एक साथ मिला दिया जाता है, जिसे हम डबलिंग कहते हैं, ठीक है। फिर होता है कंघी करना। महीन धागे बनाने के लिए रेशों पे कंघी की जाती है। कॉम्बिंग के प्रक्रिया के फलस्वरूप जो पुनिया तैयार होती है उसे कॉम्बैक्ट स्लाइवर कहते हैं। कपास की फिर क्या होता है, पुनिया बनाई जाएंगी, कंघी कर लिया फिर पुनिया बनाई जाती हैं। तो कपास की छोटी और पतली पुनिया बनाई जाती हैं। पुनियों का व्यास एक इंच होता है और इनसे ही आगे कताई का काम किया जाता है। फिर होता है आपका कताई। कटाई यंत्र पर चलाया जाता है जिसमें ये से ये एक एक करके अधिक स्पीड से चलने वाले तमाम रोलर के बीच से होकर निकलते हैं और सामूहिक उत्पादन के लिए रिंग फ्रेम पर कताई होती है। रिंग फ्रेम अत्यधिक तेजी से काम करने वाला यंत्र है। म्यूलर फ्रेम धीरे धीरे व रुक रुक कर चलने वाला यंत्र है। धागे तैयार हो जाने पर अब इनसे वस्त्र की बुनाई की जाती है, ठीक है। तैयार सूती वस्त्रों को विभिन्न विधियों से परिष्कृत किया जाता है, मार दिया जाता है, मार दिया जाता है, रोए साफ करा जाता है आदि अधिकांश प्रकार की परिष्कृतियाँ सूती वस्त्र पर आसानी से दी जाती हैं। तो ये था कपास।